Hello guys, welcome back to this channel. आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक stopwatch using H T M L, C S S and JavaScript. आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर तीन बटन यूज़ करे हैं, स्टार्ट, स्टॉप एंड रीसेट। अगर आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं तो ये वॉच स्टार्ट हो जाती है और स्टॉप बटन पर क्लिक करते ही ये Stopwatch स्टॉप हो जाती है। और मैंने यहाँ पे एक रीसेट बटन भी यूज़ करा है जिस पर क्लिक करते ही आपकी बटन रीसेट हो जाती है। इसकी टाइमिंग ज़ीरो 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 सेट हो जाती है। ये Stopwatch बिल्कुल वर्किंग है, आप इसे चला के देख सकते हैं। हम आ जाते हैं अपने एडिटर पे और इसकी कोडिंग करते हैं। ये मैंने अपना वी एस कोड ओपन कर लिया है। मैं आ जाती हूँ अपने फाइल पे और मैं तीन फाइल्स बनाऊंगी, HTML और CSS and JavaScript के लिए। मैं तीनों फाइल्स को सेपरेट रखना पसंद करती हूँ। आप HTML file में ही CSS और JavaScript की कोडिंग भी कर सकते हैं, बट प्रेफर करना चाहिए कि आप तीनों फाइल्स को सेपरेट ही रखें। हम आ जाते हैं अपने index dot H T M L file पर। ये देखिए, ये हमारा बॉयलर प्लेट कोड है। मैं टाइटल दे देती हूँ इसे Stopwatch. ये देखिए हमारा टाइटल आ चुका है। हम आ जाते हैं अपने बॉडी में। सबसे पहले मुझे हमारी Stopwatch सेंटर में चाहिए। मैं इसके लिए क्लास ले लेती हूँ डॉट Stopwatch. आप क्लास के लिए डॉट यूज़ करेंगे और आईडी के लिए हैश। इसमें मैं एक और क्लास लूँगी डॉट टाइमर डिस्प्ले। इस क्लास ये डिव होगा, इस डिव में मैं अपनी टाइमिंग्स रखूँगी जो आपको स्क्रीन पे शो हो रही थी। फ़िलहाल मैं ज़ीरो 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 ही रखूँगी क्योंकि हमारी Stopwatch स्टार्टिंग में ज़ीरो शो करेगी। मैं आपको लाइव दिखा देती हूँ, आपको कोड और ये Stopwatch एक साथ शो होगी। ये देखिए। अब आ जाते हैं हम अपनी CSS के लिए। सबसे पहले मैं HTML में CSS लिंक करूँगी यूजिंग लिंक टैग, और मैंने अपनी फ़ाइल का नाम दिया था स्टाइल डॉट सी एस एस, जिसे मैं एच रेफ में लिख लूँगी। अब आ जाती हूँ मैं स्टाइल डॉट सी एस एस में। सबसे पहले मेरे जितने भी एलिमेंट्स हैं मैं सबके लिए बाय डिफ़ॉल्ट इसमें मार्जिन और पैडिंग होती है हर एलिमेंट पे। मैं सबसे पहले काम करूँगी मार्जिन और पैडिंग हर एलिमेंट के लिए ज़ीरो कर दूँगी। ये बेस्ट प्रैक्टिस होती है कि आप स्टार्टिंग में ही कोड के सब एलिमेंट्स की मार्जिन पैडिंग ज़ीरो कर दें। और मैं इसकी बॉक्स साइजिंग भी बॉर्डर बॉक्स रखूँगी। और मैं इसमें फ़ॉन्ट फैमिली लूँगी, वो मैं ले रही हूँ वरदाना। ये देखिए, अगर ये आपको वरदाना नहीं मिलती तो ये कॉमा ये शो करता है कि आप फॉल बैक कर लेंगे जेनेवा पे। अब आ जाते हैं हम अपने बॉडी टैग पर, इसको स्टाइल करते हैं बॉडी को हमारे। सबसे पहले मैं इसको बॉडी को अपने कलर दूंगी, बैकग्राउंड कलर। मैं इसे एक ब्लैक कलर दे रही हूँ यूजिंग आर जी बी।
यहाँ पे ए अल्फ़ा हमारी ओपेसिटी बताता है जो ज़ीरो से वन के बीच होती है। मैंने पॉइंट सेवन लिया है। वन बहुत डार्क कलर होता है और लाइट ज़ीरो ओपेसिटी बहुत लाइट, बहुत ही लाइट कलर में जाती है। और मैं अपना कलर ले लेती हूँ। सबसे पहले मैं कलर को पूरी बॉडी टैग में वाइट कर दूँगी, वरना हमें कुछ भी शो नहीं होगा क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट हमारा ब्लैक कलर होता है सारे एलिमेंट्स के लिए। अब आ जाते हैं हम इसे Stopwatch को हमें सेंटर में करना है, तो मैं यहाँ पे फ्लेक्स बॉक्स यूज़ कर रही हूँ। आप ग्रिड का भी यूज़ कर सकते हैं, पोजीशंस का भी कर सकते हैं। मैंने फ्लेक्स बॉक्स यूज़ करा है इसलिए मैं जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करूँगी और अलाइन आइटम भी सेंटर करूँगी। ये देखिए, ये अभी हॉरिजॉन्टली तो सेंटर हो गया, वर्टिकली नहीं हुआ है इसे, क्योंकि मैंने अभी तक इसे हाइट नहीं दी है। हमारी बॉडी को एक हाइट की ज़रूरत है। मैंने मिनिमम हाइट अब हंड्रेड वी एच दे दिया, ये मिनिमम इतनी हाइट लेके चलेगी हमारी बॉडी। अब आ जाते हैं हम अपनी Stopwatch के लिए। सबसे पहले हम अपनी Stopwatch को स्टाइल करेंगे। अब डॉट Stopwatch और इसे स्टाइल करते हैं। सबसे पहले मैं इसमें एक बैकग्राउंड कलर देती हूँ। मैं इसके लिए भी आर जी बी यूज़ कर रही हूँ, आप हेक्स कोड भी यूज़ कर सकते हैं। मैं ओपेसिटी दूंगी पॉइंट नाइन। ये देखिए, ये वाइट कलर ब्लैक कलर आ चुका है। और मैं इसमें पैडिंग देती हूँ। सबसे पहले मैं टॉप और बॉटम से दूंगी ट्वेंटी पिक्सल और लेफ़्ट राइट से ट्वेंटी फोर पिक्सल। मुझे लेफ़्ट राइट से थोड़ी ज़्यादा पैडिंग चाहिए। और मैं इसका बॉर्डर रेडियस भी दे देती हूँ इसे टेन पिक्सल। ये देखिए, इसके कॉर्नर सॉफ्ट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे साथ साथ। अब आ जाते हैं हम अपनी टाइमर डिस्प्ले को स्टाइल करने के लिए। लेती हूँ डॉट टाइमर डिस्प्ले और इसे स्टाइल करते हैं। सबसे पहले मैं इसका फ़ॉन्ट साइज़ इंक्रीज़ करती हूँ, ये बहुत छोटा दिख रहा है अभी। ये देखिए फिफ्टी पिक्सल दिया मैंने और हमारी अब लग रहा है कि हमारी Stopwatch है। और मैं इसका फ़ॉन्ट वेट भी बोल्ड बोल्ड करूँगी। मैंने दिया है सिक्स हंड्रेड। आप इसे बोल्ड भी लिख सकते हैं। इसे बोल्ड लिखेंगे आप फ़ॉन्ट वेट को तो भी बोल्ड हो जाएगा, बट मैं प्रेफर करती हूँ नंबरिंग देना सिक्स हंड्रेड, सेवन हंड्रेड और सेवन हंड्रेड एग्जैक्टली बोल्ड होता है बिल्कुल। ये देखिए, अब आपकी Stopwatch अच्छी दिख रही है। अब हमें यहाँ पे तीन बटन्स चाहिए। सबसे पहले स्टार्ट, स्टॉप और रीसेट। इसके लिए मैं एक डिव बनाऊंगी और उसको क्लास दूंगी बटन्स, जिसमें हमारे तीनों बटन रहेंगे। और एक ले लेती हूँ मैं बटन, उसको क्लास दूंगी बी टी एन और इसको नाम दूंगी स्टार्ट। ये देखिए, अब मैं ऑल्ट शिफ्ट और डाउन एरो की दबाकर इन ती, इन दो इस बटन को कॉपी कर लूँगी।
मैं इसको देती हूँ स्टॉप, इसका कैपिटल करते हैं और ये हमारा हो जाएगा रीसेट बटन। ये देखिए अभी ये बटन आपको Stopwatch के साथ साथ दिख रहे हैं, बट मुझे इन तीनों बटन्स को Stopwatch के नीचे लाना है हमारे। अब मैंने बॉडी में आपके सामने फ्लेक्स बॉक्स यूज़ करा था इसे सेंटर में लाने के लिए। मैं अगर इसका फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम कर दूंगी तो ये तीनों बटन आप देखना, ये देखिए Stopwatch के जस्ट नीचे आपको ये तीनों बटन दिख गए हैं। इनका flex direction by default row row होता है, इसीलिए ये आपको साथ साथ दिख रहे थे। अगर आपको फ्लेक्स बॉक्स नहीं आता तो आप फ्लेक्स बॉक्स सीख लीजिए। अब हम अपने बटन्स को स्टाइल करेंगे। सबसे पहले हम जो मैंने क्लास दी थी बटन्स, उसमें सबसे पहले हम मार्जिन टॉप से दूंगी, जिससे इन तीनों बटन्स को सेम मार्जिन मिल जाए टॉप से, दैट इज़ ट्वेंटी पिक्सल। ये देखिए अब ये इन्हें मार्जिन मिल चुकी है, Stopwatch और बटन्स के बीच में एक मार्जिन आ चुकी है। अब हम स्टाइल करेंगे हमारे तीनों बटन्स को। मैंने उन्हें तीनों को एक ही क्लास दी थी बी टी एन, इसीलिए क्योंकि मैं एक ही क्लास में स्टाइलिंग करूँगी और वो तीनों बटन्स पे अप्लाई हो जाएगी। सबसे पहले इनकी फॉन्ट साइज़ बढ़ा रही हूँ मैं, बहुत छोटे दिख रहे हैं अभी ये, ट्वेंटी पिक्सल। अब मैं इनका बैकग्राउंड हटाऊंगी, जो इनके पीछे बाय डिफ़ॉल्ट एक बैकग्राउंड है उसको मैं कर दूंगी नन। ये देखिए अभी इसमें एक बाय डिफ़ॉल्ट बटन में बैकग्राउंड और बॉर्डर दोनों होता है, मुझे दोनों ही नहीं चाहिए, तो मैं इसका बैकग्राउंड भी नन कर दिया और इसका बॉर्डर भी नन कर दूंगी। और इसको कलर देते हैं हम वाइट। ये देखिए अब दिख रहे हैं हमारे। अब इसको मैं अपना एक बैकग्राउंड दूंगी, एक बैकग्राउंड कलर अपनी तरफ से दूंगी मैं। फ़िलहाल के लिए यहाँ पे जो एक्वा दे रखा है इसे ही सेलेक्ट कर लेते हैं। और अभी मैं इसका कलर चेंज करूँगी, डोंट वरी, देखिएगा। और इसे देते हैं हम सबसे पहले पैडिंग। पैडिंग हम टॉप बॉटम से देते हैं ट्वेल्व पिक्सल की, और मुझे लेफ़्ट राइट से थोड़ी ज़्यादा पैडिंग देनी है तो मैं ट्वेंटी फोर पिक्सल यूज़ कर रही हूँ। ये एक पैडिंग का शॉर्ट हैंड होता है टॉप बॉटम से और लेफ़्ट राइट से पैडिंग देने के लिए। सबसे पहले टॉप बॉटम लिखिए, फिर लिखिए लेफ़्ट राइट की पैडिंग। अब मैं इन्हें बैकग्राउंड को कलर दूंगी, मुझे इनका कलर चेंज करना है, या तो मैं इन तीनों को अलग अलग स्टाइल करूं अपनी CSS में। मैं क्या करूँगी, मैं HTML में स्टाइल टैग का यूज़ करूँगी। इसे बोलते हैं इनलाइन स्टाइलिंग करना। ये हमारी इनलाइन CSS होती है। मैंने इसे एक वेरिएबल दिया है सी एल आर कलर के लिए। आप कोई भी नाम दे सकते हैं, आप पूरा कलर का नाम भी दे सकते हैं। मैंने सी एल आर यूज़ करा है। मैंने स्टॉप बटन को रेड कलर दिया है अभी ये कलर आपको अप्लाई होते ही नहीं दिखेंगे क्योंकि मैंने अभी तक इनको स्टाइल टैग में स्टाइल में नहीं रखा। देखिए अगर मैं बैकग्राउंड कलर में एक वेरिएबल पास कर दूंगी, जो वेरिएबल मैंने अपने HTML में बनाया था, तो ये तीनों को अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए अब मार्जिन दे देते हैं। मार्जिन मुझे सिर्फ लेफ़्ट और राइट से चाहिए, इसलिए मैं मार्जिन इनलाइन का यूज़ कर रही हूँ। ट्वेल्व पिक्सल। ये देखिए अब बटन में मार्जिन आ चुकी है बीच में। इसका कर्सर भी मैं पॉइंटर कर देती हूँ। पहले बॉर्डर रेडियस देती हूँ इसे। इसके कॉर्नर्स भी सॉफ्ट हो जाएंगे हमारी Stopwatch की तरह। इसकी थोड़ी सी कम रखते हैं Stopwatch से, एट पिक्सल रखते हैं, उसकी टेन रखी थी। कर्सर पॉइंटर देते हैं इसे। ये देखिए ये हमारी Stopwatch रेडी हो चुकी है। हमारी HTML और CSS code हो चुका है। अब आ जाते हैं हम अपने JavaScript Coding के लिए। सबसे पहले मैं JavaScript के लिए यूज़ करूँगी अपनी स्क्रिप्ट टैग का यूज़ करके। स्क्रिप्ट SRC use कर रही हूँ क्योंकि मैं एक्सटर्नल JavaScript लिख रही हूँ। आप स्क्रिप्ट टैग का यूज़ करके यहाँ पे भी JavaScript लिख सकते हैं। मुझे हमारे तीनों बटन्स JavaScript में चाहिए, स्टार्ट, स्टॉप और रीसेट, जिन्हें मैं प्रेस करके अपनी Stopwatch को फंक्शनैलिटी दे सकती हूँ। सबसे पहले मैं इन बटन्स को एक आईडी दूंगी। मैं यू इनकी आईडी का यूज़ करके ही इन बटन्स को अपने JavaScript में एक्सेस करूँगी। मैंने स्टार्ट बटन और स्टॉप बटन और रीसेट बटन सबको आईडी अलग-अलग दूंगी क्योंकि हमारी आईडी हमेशा यूनिक हो सकती यूनिक होती है। हम एक आईडी एक ही एलिमेंट को असाइन कर सकते हैं और हम क्लासेस हमारे कितने भी एलिमेंट्स को असाइन कर सकते हैं। इसको दूंगी रीसेट बटन, बटन को रीसेट बटन। ये देखिए मैंने यहाँ गलत आईडी दे दी है, स्टार्ट को स्टॉप दे दिया और स्टॉप को स्टार्ट बटन दे दिया। मैंने चेंज कर देती हूँ। ये है हमारी स्टार्ट बटन और वो है हमारा स्टॉप बटन। ये देखिए, ठीक है। अब ये देखिए अब आ जाते हैं हम अपने JavaScript dot J S file में। सबसे पहले मैं इन बटन्स को, सबसे पहले मुझे टाइमर डिस्प्ले चाहिए तो मैं इसको सेलेक्ट कर रही हूँ। यूज़ मैं इसे भी आईडी दे सकती हूँ टाइमर डिस्प्ले को, लेकिन मैं इसे यूजिंग क्वेरी सेलेक्टर यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैंने इसे क्लास दे रखी है। आप ऐसे ही उसे भी यूज़ कर सकते हैं, बाकी सारे बटन्स को भी एक्सेस कर सकते हैं।
यूजिंग आईडी या यूजिंग क्वेरी सेलेक्टर आप टैग्स का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए get element by ID. But tag का यूज़ मैंने इसलिए नहीं करा है यहाँ पे क्योंकि हमारे बटन JavaScript में कंफ्यूज हो जाएगा, क्योंकि हमारे बटन टैग यूज़ करूँगी तो तीन बटन हैं हमारे, इसीलिए मैंने आईडी का यूज़ किया है। ये देखिए यहाँ से रीसेट, यहाँ पे मैंने बी टी एन नहीं लिखा है, मैं लिख देती हूँ B T N reset button और इसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए ये आ गया हमारा रीसेट बटन। अब हमारे सारे बटन आ चुके हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या करा है, Stopwatch में मैंने मिली सेकेंड, सेकेंड और मिनट्स दिखाए हैं। सबसे पहले मैं मिली सेकेंड, सेकेंड्स और मिनट्स तीनों को इनिशियली ज़ीरो कर लूँगी। बाय डिफ़ॉल्ट इनमें कोई वैल्यू नहीं है अभी, इनकी वैल्यू अनडिफाइंड होती है अगर आप कोई वैल्यू नहीं देते किसी भी वेरिएबल को। मैं तीनों वेरिएबल्स बना लेती हूँ और तीनों को इनिशियली वैल्यू दे देती हूँ ज़ीरो। ये देखिए मिली सेकेंड, सेकेंड्स और मिनट्स, ये हमारी तीनों वैल्यू आ चुकी हैं और इनमें मैंने वैल्यू दे दी है ज़ीरो। अब मैं यहाँ पे एक टाइमर आईडी लूँगी जो मैं, जिसे मैं नल असाइन करूँगी। नल का मतलब होता है कि अभी इसमें कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन इन फ्यूचर इसमें कोई वैल्यू हो सकती है। नल हमारा ये दिखाता है। नल और अनडिफाइंड में फ़र्क होता है। अब सबसे पहले मुझे क्या करना है, जब हमारी Stopwatch स्टार्ट हो तो एक फंक्शन रन होना चाहिए, तो मैं सबसे पहले उस फंक्शन को ही लिखूंगी यहाँ पे। जैसे ही मैं अपने स्टार्ट बटन को क्लिक करूँ वो फंक्शन रन हो जाना चाहिए। ये देखिए ये क्या हो रहा है, मेरी की प्रेस ये हो गई। ये देखिए फंक्शन मैं बनाऊंगी फंक्शन और उसका नाम दूंगी मैं स्टार्ट टाइमर। ये हमारा फंक्शन आ चुका है। इसमें अभी मैं कोई पैरामीटर पास नहीं कर रही हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूँगी, जैसे ही कोई भी स्टार्ट बटन पे प्रेस करे ये फंक्शन रन होगा और इस फंक्शन के रन होते ही मुझे मेरे मिली सेकेंड्स को बढ़ा देना है। क्यों? पहले वो ज़ीरो था, जैसे ही बटन प्रेस हो मेरा मिली सेकेंड एक बढ़ जाएगा ऑब्वियसली, तो मैं मिली सेकेंड को अपने बढ़ा दूंगी। और अब मैं क्या चेक करूँगी, अगर मेरे मिली सेकेंड हंड्रेड हो जाते हैं, आप थाउजेंड भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पे हंड्रेड इसलिए रख रही हूँ क्योंकि मैं setInterval function में जब टाइम पास करूँगी तब मैं वहाँ टेन पास करूँगी, आप बाद में देखिएगा। फ़िलहाल मैं चेक कर रही हूँ, अगर मेरे मिली सेकेंड हंड्रेड हो जाते हैं तो मेरे मेरे मिली सेकेंड्स को तो वापस ज़ीरो कर दो। क्यों? क्योंकि मेरे मिली सेकेंड ज़ीरो नहीं होंगे तो नए इंटरवल के लिए वो रन कैसे होंगे। और जैसे ही मेरे मिली सेकेंड हंड्रेड हो जाएंगे मैं सेकेंड्स को बढ़ा दूंगी।
जैसे ही हंड्रेड मिली सेकेंड होंगे वैसे ही मेरा सेकंड बढ़ जाएगा। अगर वो एक सेकंड था तो वो दो सेकंड हो जाएगा। अब मैं चेक करूँगी अपने मिनट्स के लिए। अगर मेरे सेकंड, पहले मैंने चेक करा था मिली सेकंड के लिए, अब मैं चेक करूँगी सेकंड्स के लिए। जैसे ही मेरे सेकंड सिक्सटी हो जाएंगे, सिक्सटी सेकंड होते ही सेकंड को तो मैं ज़ीरो असाइन कर दूँगी जैसे मैंने मिली सेकंड को किया था, और हमारे मिनट्स को मैं बढ़ा दूँगी। सपोज़ कीजिए पहले आपके चार मिनट्स हो गए थे Stopwatch को चलते हुए और फिर से आपके सेकंड सिक्सटी हो गए, तो आपके मिनट्स कितने हो जाएंगे, minutes plus one, four plus one five हो जाएंगे। आप मिनट्स को ऐसे भी लिख सकते हैं, minutes is equals to minutes plus one. पर इसको लिखने का एक तरीका ये भी होता है, आप मिनट्स को मिनट्स प्लस प्लस भी लिख सकते हैं। ये प्लस प्लस आपका इंक्रीमेंट ऑपरेटर कहलाता है। ये देखिए, ये हमारे ये फंक्शन हो चुका है रेडी। इसमें बाद में मैं वैल्यूज़ HTML में लिखूंगी अपने। सबसे पहले मुझे क्या करना है, मेरा स्टार्ट टाइमर फंक्शन रेडी है, मुझे इसे कब कॉल कराना है, मुझे कॉल कराना है जैसे ही मेरा स्टार्ट बटन प्रेस हो। अभी कुछ नहीं हो रहा है, स्टार्ट बटन प्रेस करिए, जैसे ही मेरा स्टार्ट बटन प्रेस हो ये फंक्शन रन हो जाना चाहिए। तो मैं अपने स्टार्ट बटन को ले लेती हूँ और मैं इस पे लगाऊंगी स्टार्ट बटन पे क्लिक लिसनर, एक ऐड क्लिक लिसनर यूज़ करूँगी और मैं इस पे लगाऊंगी क्लिक, ऐड इवेंट लिसनर का यूज़ करके क्लिक। जैसे ही कोई इस बटन पे क्लिक करेगा तो यहाँ पे एक फंक्शन पास करेंगे हम। जैसे ही इस स्टार्ट बटन पे कोई क्लिक करे वैसे ही मेरा ये फंक्शन रन हो जाना चाहिए जो मैं पास करने वाली हूँ। ये देखिए, अब यहाँ पे मैं जो भी पास करूँगी वो इस बटन पे क्लिक होते ही रन हो जाएगा। मैं यहाँ पे एक इनबिल्ट फंक्शन यूज़ कर रही हूँ, set interval. Set interval function दो पैरामीटर्स लेता है, एक तो ये लेता है फंक्शन और एक लेता है टाइमिंग। मैंने इसे स्टार्ट टाइमर फंक्शन दिया है और टाइमिंग दी है दस मिली सेकेंड। ये टाइमिंग हमेशा मिली सेकेंड्स में ही लेता है। अगर मैं setInterval फंक्शन को पे क्या करूँगी, रन कराऊंगी इसे बार बार। setInterval इसलिए यूज़ कर रहा है, मैं स्टार्ट टाइमर को बार बार लूप में रन कराना चाहती हूँ। अगर मैं सेट टाइम आउट यूज़ करती तो वो एक ही बार रन होता और वो रुक जाता। अब setInterval हमारा हमें एक आईडी रिटर्न करेगा, जो आईडी मैं यूज़ करूँगी जब मुझे अपनी Stopwatch को स्टॉप कराना होगा। आप अगर setInterval फंक्शन नहीं जानते तो आप इसको जाके गूगल कर सकते हैं। अब मैं चेक करूँगी सबसे पहले कि अगर मेरी टाइमर आईडी, मैंने बताया था इनिशियली मैंने टाइमर आईडी नल करी है, अगर मेरी टाइमर आईडी नल है, नल है का मतलब ये हुआ कि अगर मेरी टाइमर आईडी नल है तो इसका मतलब अभी तक टाइमर हमारा स्टार्ट नहीं हुआ है। स्टार्ट नहीं हुआ है तो हम उसे स्टॉप भी नहीं कर सकते।
और मैं यहाँ चेक कर रही हूँ अगर मेरी टाइमर आईडी नल नहीं है। अब यहाँ पे मैं चेक कर रही हूँ if timer ID is not equals to null, अगर वो नल नहीं है इसका मतलब उसके अंदर कोई तो टाइमर आईडी होगी। अगर वो नल नहीं है तो मुझे उसे क्लियर कराना पड़ेगा, इसीलिए मैंने इफ़ का यूज़ करा है, क्योंकि वरना अगर वो क्लियर होती तो हमारा हमें एरर दिख जाता कंसोल डॉट लॉग में। अब मैं क्या करूँगी, मेरा स्टार्ट बटन का फंक्शन हो चुका है, जैसे ही कोई इस पर क्लिक करेगा वैसे ही हमारा setInterval फंक्शन चल जाएगा और वो सेट टाइमर आईडी रिटर्न करेगा। अब हमें चलाना है हमारा स्टॉप बटन के लिए। मैं इसी फंक्शन को कॉपी कर रही हूँ और मैं इसी में चेंजेस करके अब आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, मैं इसकी जगह लिखूँगी स्टार्ट बटन की जगह स्टॉप बटन, और इस पर भी क्लिक लिसनर मैं एड इवेंट लिसनर हमारा क्लिक ही रखूँगी और इस सबको हटा देती हूँ मैं। मुझे स्टॉप बटन पे क्या चाहिए, सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए, जैसे ही कोई मेरे स्टॉप बटन पे क्लिक करे वैसे ही मेरा ये Stopwatch स्टॉप हो जाए। और मैं इसके लिए एक ही लाइन यूज़ करूँगी, clear interval. Clear clear interval function ये भी एक इनबिल्ट फंक्शन है setInterval की तरह, जो उसके साथ ही यूज़ किया जाता है इंटरवल को क्लियर करने के लिए। और ये सिर्फ एक ही चीज़ लेता है, हमारी टाइमर आईडी। ये सेम टाइमर आईडी होनी चाहिए। अब हम ये एक काम करते हैं, हमारे रीसेट बटन के लिए भी कर लेते हैं। रीसेट बटन में भी क्या चाहिए आपको, एक तो Stopwatch को बिल्कुल क्लियर कर दें जो भी टाइम है, और जो हमारी टाइमर डिस्प्ले है इस पर वापस ज़ीरो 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 शो हो जाना चाहिए। स्टॉप पे तो आपको सिर्फ स्टॉप करनी थी, उस पर क्लियर नहीं करना था आपको, लेकिन रीसेट बटन पे आपको आपकी डिस्प्ले को क्लियर भी करना है, ज़ीरो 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 करना है। मैं यहाँ पे टेम्पलेट लिटरल का यूज़ कर रही हूँ, आप कंकैटिनेशन ऑपरेटर प्लस ऑपरेटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमने हमारा स्टार्ट टाइमर फंक्शन तो बना लिया था, लेकिन हमारे HTML में उनकी टाइमिंग्स को अभी तक दिखाया नहीं था। तो मैं मिली सेकेंड, सेकेंड और हमारे मिनट्स के लिए सबसे पहले एक स्ट्रिंग बना लेती हूँ जो मैं इनर HTML में पास करूँगी। लेट मिली सेकेंड स्ट्रिंग ले लेते हैं। मिली सेकेंड स्ट्रिंग हमारी कितनी हो जाएगी, सबसे पहले मैं क्या चेक करूँगी, क्या हमारे मिली सेकेंड टेन से कम है, हो सकता है वो सेवन हो, तो मैं सिर्फ सेवन तो दिखाना नहीं चाहूँगी स्क्रीन पे। मैं क्या करूँगी, मैं उसे ज़ीरो सेवन दिखाऊंगी। मैं चेक कर रही हूँ, यहाँ पे मैं कंडीशनल स्टेटमेंट का यूज़ कर रही हूँ इंस्टेड ऑफ इफ़ एल्स। मैं आपको इफ़ एल्स का यूज़ करके भी अभी दिखाऊंगी। ये देखिए मिली सेकेंड मैं चेक कर रही हूँ, अगर मेरे मिली सेकेंड टेन से कम है, टेन से कम है तो आप क्या करो, मेरे मिली सेकेंड के साथ साथ ज़ीरो भी दिखा दीजिए। यहाँ पे भी मैंने टेम्पलेट लिटरल का यूज़ करा है। अगर आपको नहीं पता टेम्पलेट लिटरल तो आप गूगल करके देख सकते हैं।
देखिए ये मैंने कंडीशनल स्टेटमेंट का यूज़ करके दिखाया, मैं आपको इफ़ एल्स से भी इस चीज़ को करके दिखा देती हूँ। मैं क्या चेक कर रही हूँ, मेरे मिली सेकेंड अगर टेन से कम है तो मैं क्या कर रही हूँ, मुझे हमारी जो एम सेकेंड स्ट्रिंग बनाई है, मैंने एक वेरिएबल लिया है एम सेकेंड मिली सेकेंड के लिए, मिली सेकेंड स्ट्रिंग मैंने लेट करी है और इसकी इनिशियल वैल्यू अनडिफाइंड ही रखी है, कोई वैल्यू नहीं दी है, इसलिए बाय डिफ़ॉल्ट इसे वैल्यू मिल जाएगी अनडिफाइंड। अब मैंने चेक करा अगर मेरे मिली सेकेंड टेन से कम है तो इसमें क्या वैल्यू आ जानी चाहिए, zero dollar milli second. Dollar milli second क्या करेगा, मिली सेकेंड की वैल्यू ऊपर से इसको पास हो जाएगी। तो मिली सेकेंड स्ट्रिंग में हमारा ज़ीरो और सपोज कीजिए सिक्स मिली सेकेंड है तो ज़ीरो मिली सेकेंड आ जाएगा, ज़ीरो सिक्स मिली सेकेंड। और अगर वो टेन से कम नहीं है, मानिए इलेवन ट्वेल्व कुछ भी हो सकते हैं, तो वो आ जाएगा ट्वेल्व मिली सेकेंड। ये हम इफ़ एल्स से लिख सकते हैं। मैंने सेम ये पांच लाइन का कोड एक लाइन में लिखा है ऊपर, इसलिए कंडीशनल स्टेटमेंट को प्रेफर किया जाता है इंस्टेड ऑफ इफ़ एल्स. और मैं इसलिए इफ़ एल्स को हटा रही हूँ, ये मैंने आपको दिखाने के लिए लगाई थी। मैं मिली सेकेंड स्ट्रिंग को इसको कॉपी कर रही हूँ और अपने सेकेंड और मिनट्स के लिए भी सेम कर रही हूँ। यहाँ पे भी सेकेंड लिख देती हूँ और मिली सेकेंड यहाँ पे भी मिनट्स यूज़ कर लेती हूँ। ये देखिए मेरी तीनों स्ट्रिंग रेडी है। अब मैं अपने स्टार ये जो हमारी टाइमर डिस्प्ले है इसके इनर HTML में पास कर दूँगी। ये देखिए इसके इनर HTML में मैं अपनी क्या करूँगी, सबसे पहले मुझे क्या चाहिए, अपनी मिनट स्ट्रिंग लिखनी है, फिर मुझे लिखना है सेकंड, फिर मिली सेकेंड। तो मैं क्या करूँगी, मिनट पास करी डॉलर और अपनी मिनट स्ट्रिंग, फिर कॉलन साइन यूज़ करा मैंने, वरना कॉलन शो नहीं होंगे। टेम्पलेट लिटरल में आप जो भी लिखेंगे इन बैकटिक्स में, इन्हें बैकटिक्स कहते हैं, इसमें आप जो भी लिखेंगे ये एज इट इज़ शो हो जाता है वहाँ पे। तो मैंने अपने तीनों स्ट्रिंग पास कर दिए और इन्हें कॉलन से सेपरेट कर दिया है। ये देखिए ये आपकी Stopwatch बिल्कुल रेडी है। देखिए स्टार्ट बटन पर प्रेस करा मैंने, ये देखिए स्टार्ट प्रेस करा, स्टॉप प्रेस करा, रुक गया, स्टार्ट प्रेस करा, फिर से रुक, स्टार्ट। ये रीसेट प्रेस करने के बाद भी मेरी ज़ीरो से स्टार्ट नहीं हो रही है, ये कोई बग है गाइस, इसका एरर है। मैं रीसेट बटन पे आती हूँ यहाँ पे, ये देखिए हमने रीसेट बटन में क्या किया है, सबसे पहले तो हमने clearInterval यूज़ करके अपनी रीसेट बटन से क्लियर करवा लिया है और टाइमर डिस्प्ले में सेट कर दिया है मैंने ज़ीरो ज़ीरो मिनट्स, सेकंड्स और मिली सेकेंड्स को। अब हम क्या करते हैं, मिली सेकेंड्स, सेकेंड्स और मिनट्स, इन सबको मैं ज़ीरो कर दूंगी। क्यों? क्योंकि मैंने अपना clearInterval तो कर दिया है और टाइमर में भी ज़ीरो ज़ीरो शो कर दिया है, लेकिन मिली सेकेंड, सेकेंड्स और मिनट्स में जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू जो रह गई थी स्टोर वैल्यू, वो अभी भी स्टोर है। जब तक मैं उसे ज़ीरो नहीं करूँगी वो स्टोर ही रहेगी, इसीलिए मैंने अपनी वैल्यू को ज़ीरो करा है। अब देखिए, अब आते हैं, एक बार इसे फिर चलाते हैं और फिर देखते हैं। देखिए स्टार्ट करा, अब मैं रीसेट करती हूँ। देखिए अब ये बिल्कुल स्क्रैच ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है इंस्टेड ऑफ ये जिस पॉइंट से स्टार्ट हो रहा था पहले। ये देखिए अब हमारी Stopwatch बिल्कुल रेडी है, ये बिल्कुल वर्किंग है, आप देख सकते हैं। ये देखिए। Thank you guys for watching this video. Please like, share and subscribe to this channel.